पिछले कई दिनों से लगातार आप देख रहे होंगे न्यूज़ चैनलों के ऊपर एक पूरा जिसको हम लोग कहते हैं वॉल टू वॉल कवरेज, यानी पूरा कवरेज जो था वो राम जन्मभूमि की ये जो कार्यक्रम आज होना था उसके इर्द गिर्द हो रहा था और वो पूरा कार्यक्रम उसी तरीके से दिखाया गया। आज पाँच अगस्त का वो दिन है जबकि आज से ठीक एक साल पहले जम्मू और कश्मीर में जो अनुच्छेद 370 था उसके प्रावधान बदले गए थे, जो उसका स्पेशल स्टेटस था वो हटा था। ये वही दिन है, उसकी चर्चा एक तरह से एक साल बीतने के बाद रिलेटिवली अपेक्षाकृत कम हुई है और जो ज़्यादातर चर्चाएँ हैं वो हम लोगों को पिछले कुछ समय से न्यूज़ चैनलों पर अयोध्या के इर्द गिर्द दिखाई पड़ रही हैं। अयोध्या में पिछले कुछ समय से परसों भी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद पहुँचे थे वो देखने के लिए कि वहाँ की तैयारियाँ कैसी हैं। उन्होंने तैयारियों का जायज़ा लिया था। आपने न्यूज़ चैनलों के ऊपर देखा होगा कि किस तरीके से जो राम मंदिर का एक पूरा खाका तैयार किया गया है वो दिखाया जा रहा था, उसकी तस्वीरें आई हैं सामने कि किस तरीके से वो पूरा तैयार किया जाएगा। आज सुबह से ही पूरी चर्चा इसके इर्द गिर्द थी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब वहाँ पहुँच रहे हैं और ऐसे समय में जबकि कोरोना को लेकर के पूरे देश में चिंता है, देश में लगभग हर रोज़ रिकॉर्ड संख्या में नए मामले संक्रमण के सामने आ रहे हैं, ऐसे में ये भी एक चर्चा हो रही थी कि क्या ये सही समय है, क्या सारा जो सुरक्षा के प्रोटोकॉल हैं उसको निभाया जाएगा और उस तरीके से आयोजन होगा। जो भी तस्वीरें हम लोगों ने देखी हैं उसमें ये दिखाई पड़ा है कि जो जिस समय शिलान्यास का पूजा हो रहा की पूजा हो रही थी उस समय सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा पालन करके और दूर दूर लोग बैठे हुए थे और जो एक बहुत ही सीमित संख्या में लोगों को जो बुलाया गया था वो भी बैठे थे और उनकी भी एक नियत डिस्टेंसिंग करने की कोशिश की गई थी। लेकिन इन तैयारियों के चलते वहाँ पर जो लोग बाहर से उपस्थित हुए, चाहे वो सुरक्षा व्यवस्था लगी हो, चाहे वो मीडिया कर्मी उपस्थित रहे हों या ख़ुद शहर के लोग जिस तरह से बाहर निकल के और इस पूरे आयोजन में शामिल हो रहे थे, वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग की चिंता देखी गई कि वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग का उस तरीके से पालन करना संभव नहीं हो रहा था। कल शाम एक तरह से अयोध्या में दीपावली जैसा आयोजन किया गया। भारतीय जनता पार्टी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की तरफ से यह आह्वान भी किया गया था कि चार और पाँच तारीख को दीपावली के जैसा आयोजन होना चाहिए, तो वैसा ही आयोजन करके और वहाँ पर पूरे दीप जल रहे थे और जो इमारतें हैं उन इमारतों पे झालरें लटकी हुई दिखाई दे रही थीं। तो एक इस तरह का पूरा ऐतिहासिक आयोजन बनाने और दिखाने की जो पूरी प्रक्रिया थी वो सामने आई है, जिसमें जो स्थानीय लोग थे उन्होंने भी ऐसा लगा देख करके कि काफ़ी उत्साह के साथ वहाँ पर उसमें वो शामिल हुए।
सोशल मीडिया पे अगर आप देखेंगे तो सोशल मीडिया पे इसी तरह की इसी से जुड़े हुए ट्विटर पे इससे जुड़े ट्रेंड्स हैं। आप में से बहुत सारे लोग जो फ़ेसबुक पे अपनी टाइमलाइन देख रहे होंगे, आपको अपनी टाइमलाइन में भी इससे जुड़ी हुई चर्चाएँ काफ़ी हद तक दिखाई पड़ रही होंगी, चाहे इसके समर्थन में हो चाहे इसके विपक्ष में हो। समर्थन में ये कि बहुत लंबे समय से जो लोग इसका एक राम मंदिर आंदोलन से जुड़े रहे, उनका ये कहना है कि हम इसका इंतज़ार कर रहे थे और ये दिन सपना पूरे जैसा होने जैसा है। वहीं दूसरी तरफ जो लोग इसके समर्थन में नहीं रहे हैं, उनका ये कहना था कि एक बहुसंख्यकवाद की जो बात कही जाती है कि देश में बहुसंख्यक जो चाहते हैं उनको उनकी मंशा के हिसाब से चीज़ें दे दी जाएं, ये दूसरा पक्ष के, का कहना रहा है। और उससे एक तरह से ये बात कही गई है कि क्या ये सही तरीका होगा। कुछ आलोचकों ने ये भी जिक्र किया कि क्या नरेंद्र मोदी जी को बतौर प्रधानमंत्री इस कार्यक्रम में शामिल होना चाहिए था, क्योंकि धर्म और आस्था बहुत ही निजी विषय हैं, तो वो बतौर प्रधानमंत्री की जगह बतौर सिर्फ नरेंद्र मोदी एक आम नागरिक के तौर पे अगर उस कार्यक्रम में शामिल होते तो वो उनका पर्सनल चॉइस उनकी हो सकती थी, उनका निजी एक ये रास्ता हो सकता था कि वो उसमें शामिल होते। तो ऐसे बहुत सारे मुद्दे उठे हैं, ऐसी बहुत सारी चीज़ें उठाई गई हैं। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की एक तस्वीर है जिसकी आज काफ़ी चर्चा है और आप खुद भी सोशल मीडिया पे वो तस्वीर देखेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब आज पहुंचे हैं अयोध्या तो सबसे पहले वो हनुमानगढ़ी गए और हनुमानगढ़ी जाने के बाद शिलान्यास कार्यक्रम से पहले उन्होंने वहाँ पर जो रामलला की विराजमान किए गए हैं उनका दर्शन किया और वहाँ पूजा करने के बाद उन्होंने वहाँ पे पूरा ज़मीन पे लेटते हुए साष्टांग दंडवत प्रणाम किया है। वो तस्वीर भी आज सोशल मीडिया पे काफ़ी चल रही है और इसका जिक्र किया जा रहा है कि देखिए किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक तरीके से वहाँ पे पूजा की है। तो जो प्रधानमंत्री के समर्थक हैं या भारतीय जनता पार्टी के समर्थक हैं, उन्होंने काफ़ी उत्साह के साथ इन तस्वीरों को शेयर किया है। जबकि दूसरी तरफ ये भी बात हो रही है कि क्या बतौर प्रधानमंत्री एक बार फिर से इस तरह से एक धर्म के प्रति, आस्था के प्रति ये दिखाना अपनी अपना झुकाव, क्या ये जो एक देश का देश में जो धर्मनिरपेक्षता की बात की जाती है, एक जो सेक्युलरिज्म की बात की जाती है, उसके साथ जाता है या नहीं। तो ऐसी बहुत सारी चर्चाएं पिछले कुछ समय से चल रही हैं, लगातार इसकी बात हो रही है। हम चलेंगे अब अयोध्या कार्यक्रम में जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं हम सर्वप्रिया सांगवान से, जो वहाँ पर मौजूद हैं और पिछले एक दो दिन में उन्होंने आपको बताया भी है कि किस तरीके से वहाँ पर लोगों का उत्साह देखने को मिला है, लोगों की तैयारियाँ देखने को मिली हैं। ये लगातार उन रिपोर्ट्स के ज़रिए हमने देखा है। आ, कुछ लोगों की ऐसी भी चर्चा हुई कि क्यों लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी जैसे लोग जो कि अयोध्या का आंदोलन जब उन्नीस सौ नवासी नब्बे के आसपास शुरू हुआ काफ़ी प्रभावी तरीके से एक राजनीतिक रूप में, उस समय जिन लोगों ने इस आंदोलन की अगुवाई की थी, वो लोग क्यों इस कार्यक्रम में नहीं हैं? और हालाँकि ये कहा गया कि भाई उनका जो स्वास्थ्य है कोरोना के चलते, उनके स्वास्थ्य के चलते उनको इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए उपस्थित होना शायद फिजिबल नहीं था, स्वाभाविक नहीं था कि उनको नहीं आना चाहिए था। कार्यक्रम में इनकी चर्चा अगर आप लोगों ने पूरा कार्यक्रम देखा हो तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जो प्रमुख हैं मोहन भागवत, उन्होंने लाल कृष्ण आडवाणी का नाम भी लिया और साथ ही उन्होंने ये जिक्र किया कि और भी जो लोग इस आंदोलन से, राम जन्मभूमि आंदोलन से नहीं आ पाए, तो उसका भी जिक्र उन्होंने वहाँ पर किया, आ, लेकिन बाकी जगहों पे इसका इसकी चर्चा नहीं मिली। और बहुत सोशल मीडिया पे अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे लोग ये सवाल उठा भी रहे हैं, आ, लोगों की अपनी निजी चर्चाओं में ये सवाल उठ रहे हैं कि क्या लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी को किसी प्रकार से इस कार्यक्रम में शामिल किया जा सकता था। कोरोना के चलते आयु और बहुत सारी चीज़ें जो तर्क हैं वो भी लोग उसकी चर्चा कर रहे हैं, लेकिन साथ ही ये कह रहे हैं कि अगर कोई व्यवस्था ऐसी बनाई जाती तो वो कोशिश की जा सकती थी अगर वास्तव में वो एक मंशा होती। ऐसी चर्चा बहुत सारे सोशल मीडिया के पोस्ट्स में हम लोगों ने देखी है। तो ये चर्चाएँ हुई हैं। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो भाषण दिया, उस भाषण में बहुत ही इंटरेस्टिंग ढंग से जो शुरुआत हुई है वो जय सिया राम से हुई है। इस नारे में आप ये ध्यान रखिए कि जय श्री राम का जो नारा था उसको बहुत एक राजनीतिक नारे के तौर पे अब देखा जाता है, जबकि जय सिया राम को एक लोक अभिवादन के तौर पे लोग पुराने समय से देखते रहे हैं। तो एक वो कार्यक्रम जो एक राजनीतिक आंदोलन बना, राम जन्मभूमि का आंदोलन बना, और वो राजनीतिक आंदोलन बना और उस राजनीतिक आंदोलन का जो सबसे प्रभावशाली नारा बना जय श्री राम का, जो कि उन्नीस सौ नब्बे उन्नीस सौ बानवे में जब पूरे जुलूस निकलते थे उत्तर प्रदेश में या बाकी शहरों में भी, तो जय श्री राम के उद्घोष के साथ, नारे के साथ निकलते थे। उसकी जगह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुरू में भी और अंत में भी जब एक बार उन्होंने अपना भाषण समाप्त किया है तो जय सियाराम कह के उन्होंने अपने भाषण की समाप्ति की है और उसी के साथ उन्होंने शुरुआत भी की थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जब उन्होंने भी भाषण में अपने जिक्र किया तो पूरे भाषण में उन्होंने इसका श्रेय जिस तरह से ये शिलान्यास कार्यक्रम हुआ है वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहाँ पर उपस्थित हैं, उनकी वजह से ये संभव हो पाया है। हालाँकि ये बात सही है कि ये संभव जो हुआ है वो अदालत के, सुप्रीम कोर्ट के, उच्चतम न्यायालय के फैसले के बाद हुआ है। वो फैसला जो कि पिछले साल आया था, जबकि उच्चतम न्यायालय ने पांच जो सर्वोच्च उनके सबसे सीनियर जजेस हैं उनकी जो पीठ बनी थी, उन्होंने सर्वसम्मति से ये फैसला दिया था कि वहाँ पर वो जो ज़मीन है, जो ज़मीन के मालिकाना हक का एक पूरा ये मामला था, वो जो रामलला विराजमान एक पक्ष है उनको दिया गया था। जो मुसलमान पक्ष हैं उनकी तरफ से उनको ये कहा गया कि एक अलग पाँच एकड़ ज़मीन दी जाएगी और उस ज़मीन पर जब बीबीसी संवाददाता समीर आत्मज मिश्र ने उसकी पड़ताल करने की कोशिश की कि क्या स्थिति है, वहाँ पे कोई सुगबुगाहट किसी तरह के निर्माण की या कोई चीज़ है या नहीं, तो फिलहाल ऐसा कोई बहुत ज़्यादा चीज़ें वहाँ नहीं दिखाई देती हैं। तो ये वहाँ की परिस्थितियाँ हैं जो जिस तरीके से लोग रिएक्ट कर रहे हैं। साथ ही जो इकबाल अंसारी हैं, जो हाशिम अंसारी मुख्य पक्षकार हुआ करते थे इस पूरे मामले में मुसलमान पक्ष की ओर से, उनके बेटे हैं इकबाल अंसारी, उनको भी इस कार्यक्रम में शामिल किया गया। और जब बीबीसी संवाददाता सरप्रिया सांगवान उनसे मिली हैं परसों, तो उन्होंने कहा है कि वो बहुत उत्साहित हैं इस कार्यक्रम में जाने को लेकर के, और उन्होंने बताया भी कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को एक रामायण, श्रीमद् भागवत, रामचरितमानस की एक प्रति देना चाहते हैं। तो एक तरीके से ये जो पूरा सांप्रदायिक सौहार्द का माहौल है वो दिखाने और बनाने का पूरा ये दिखाया गया है कि उस माहौल में ये आयोजित हो रहा है। साथ ही ये भी है कि जिस ढंग से ये पूरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इसका जिक्र किया कि जिस ढंग से ये पूरा फैसला आया और उसके बाद सभी ने एक शांति बना करके रखी, उसके चलते बहुत ही शांतिपूर्ण और सौहार्दपूर्ण माहौल में हिंदू और मुसलमान समुदायों के बीच ये एक कार्यक्रम आयोजित हो पा रहा है। और इस ढंग से ये जो पूरा एक श्री राम जन्मभूमि का जो स्थल था वहाँ पर शिलान्यास कार्यक्रम हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बात का भी जिक्र किया कि किस तरीके से टेंट में बहुत लंबा समय उन्होंने उन्होंने बोला कि रामलला को रहना पड़ा और अब एक भव्य राम मंदिर की व्यवस्था बनाई जा रही है। राम मंदिर का एक बहुत शुरुआत से आंदोलन के समय से ही एक जो डिज़ाइन बना हुआ था, लगभग वैसा ही डिज़ाइन डिज़ाइन वैसा ही बरकरार रखा गया है। पर यह कहा जा रहा है कि जो उस मंदिर की ऊंचाई है उसके तल बढ़ा करके उसकी ऊंचाई को बढ़ाया जा रहा है। इसकी जो तस्वीरें हैं वो प्रधानमंत्री कार्यालय की तरह से कि मंदिर कैसा दिखेगा, आ, सामने से कैसा दिखेगा, साइड से कैसा दिखेगा और जो एरियल विजन है जब वो होगा तो वो कैसा दिखेगा, ऐसी सभी तस्वीरें जो है वो जारी की गई हैं प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से। बीबीसी हिंदी पर आपने ये चर्चाएं और ये जो कवरेज है वो हम लगातार कर रहे हैं और इस आंदोलन में जो लोगों की भूमिका रही है, ख़ुद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की क्या भूमिका रही है, इसके ऊपर भी BBC Hindi डॉट कॉम पर आप आकर के पढ़ सकते हैं। वो एक पूरी चर्चा वहाँ के ऊपर लगी, वहाँ जो भी हुई है वो लगी है। साथ ही इस कार्यक्रम में जो राम जन्म भूमि से जुड़ा हुआ जो एक पूरा ट्रस्ट बनाया गया है, जिस ट्रस्ट की देखरेख में ये काम होगा, उस ट्रस्ट के जो प्रमुख हैं महंत नृत्य गोपाल दास, वो वहाँ पर मौजूद थे और उन्होंने भी इस चीज़ का जिक्र किया, एक तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इसका श्रेय दिया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने वक्तव्य में, भाषण में महात्मा गांधी का भी जिक्र किया है और कहा है कि महात्मा गांधी जिस राम राज्य की संकल्पना करते थे, एक उस राम राज्य की चर्चा करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये कहा कि उस राम राज्य की बात हो रही है और बहुत ही इंटरेस्टिंग ढंग से, हालांकि कार्यक्रम एक ऐसा कह सकते हैं कि सांस्कृतिक कार्यक्रम जैसा था, ऐसा रंग दिया गया था इस कार्यक्रम को, लेकिन उसमें एक संकेत जैसा, और ये किस ये पड़ोसी देश के लिए भारत ने अपनी कूटनीति के तहत या अड़ोस पड़ोस में जिन्हें भारत दुश्मन देश के तौर पे बोलता है, क्या उनके लिए एक संकेत था। जबकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिक्र किया कि श्री रामचंद्र जी का जो जीवन है उसमें भय बिनु होई न प्रीत की चर्चा होती है, यानी कि और वो जिक्र आता है जो रामायण का प्रसंग है, जबकि ऐसा उसमें रामायण के प्रसंग में आता है कि राम जो श्री राम हैं वो समुद्र तट पर खड़े हैं और सागर से रास्ता मांग रहे हैं। उस समय का ये जिक्र है कि वो जब सागर को डराने की कोशिश करते हैं तो ये वाक्य आता है कि भय बिनु होई न प्रीत। उसका जिक्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है और उन्होंने कहा है कि इसलिए भय, ये वो शक्ति का होना भी ज़रूरी है। इसे संकेतों में देखा जा रहा है कि जो पाकिस्तान या आस पड़ोस के देशों के साथ एक तनातनी की स्थिति बनी हुई है, क्या वहाँ संकेत देने की कोशिश की गई है। इसका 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 भी वर्णन और इसकी चर्चा भी हो रही है। थी ये जो कार्यक्रम था उसमें बाहर वहाँ देखने वाले लोग मौजूद थे, मीडिया को पूरी तरीके से अंदर नहीं जाने दिया गया, बहुत ही सीमित स्तर पर दूरदर्शन और एएनआई जो एक न्यूज़ एजेंसी है उसके लोग वहाँ पर मौजूद थे और वो एक फीड के ज़रिए ये जो पूरा कार्यक्रम था ये लोगों तक पहुँचाने की कोशिश की जा रही थी। अब इसके बाद चर्चाएं इस बात की हो रही हैं कि ये राम मंदिर का जो पूरा कार्यक्रम है, ये जो शिलान्यास आज हुआ है, ये शिलान्यास कब तक चलेगा, कब इसके बाद जो मंदिर निर्माण का कार्य होगा वो वहाँ कब तक चलेगा और कब ख़त्म होगा। आ, साथ ही आ, ये भी जब पिछले दिनों हमारी संवाददाता जो वहाँ पर राम मंदिर कार्यशाला बनी हुई है वहाँ गई थी, तो वहाँ उन्होंने देखा कि जो शिलाओं को उकेरने का और उनको बनाने का काम था, जो स्तंभ तैयार करने के और बाकी चीज़ों का जो काम था वो फ़िलहाल इस समय नहीं हो रहा था, लेकिन काफ़ी शिलाएं जो हैं वहाँ पर तैयार करके रखी गई हैं जिनका इस मंदिर में इस्तेमाल होगा। चर्चाएं इस बात की भी होती रही हैं कि जब इस भव्य मंदिर के निर्माण की चर्चा भारतीय जनता पार्टी या हिंदू संगठन जब करते हैं तो वो कितने, वो जिस जिस फंड की बात होती है या जिस कोष की बात होती है वो कोष कब आएगा, वो कोष कहाँ से आएगा। आ, उस बारे में विश्व हिंदू परिषद की ओर से ये कहा गया है कि वो लोगों से चंदा जुटाने की कोशिश करेंगे। पिछले कुछ समय से जो चंदा है वो चंदा भी उनके पास है, वो कितना है उसकी बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है, लेकिन ये ये चर्चा होती रही है।